बढ़ते आगे यूपी चुनाव के मद्देनजर बीजेपी की दो सौ पैंसठ प्लस की रणनीति को साकार करने के लिए मोदी लगातार एक के बाद एक rally कर रहे हैं। इसी क्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज Moradabad जाएँगे। मोदी यहां एक जनसभा को संबोधित करेंगे। पीएम मोदी rally को संबोधित करने के लिए यहां दोपहर दो बज के पैंतीस मिनट पर rally स्थल पर पहुंचेंगे। इस जनसभा के लिए सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। rally में तीन हजार पुलिस बल के जवानों के साथ ही यहाँ बासठ पुलिस के बड़े अधिकारी भी तैनात किए गए हैं। साथ ही साथ तीन हेलीपैड भी यहाँ तैयार किए गए हैं। वहीं पीएम मोदी की सुरक्षा व्यवस्था के लिए भी सख्त इंतजाम किए गए हैं। पार्किंग के लिए भी अलग अलग व्यवस्था की गई है। Moradabad के अलावा आसपास के जनपदों से आने वाले वाहनों के लिए अलग पार्किंग की व्यवस्था की गई है। तस्वीरें आप देख सकते हैं। प्रदेश के प्रभारी, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और सांसद ओम प्रकाश माथुर समेत अन्य नेता Moradabad परिवर्तन जनसभा में सम्मिलित रहेंगे। तैयारियां किस तरह से की गई है, सुरक्षा को यहाँ पर काफी अहमियत दी गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आ रहे हैं, ऐसे में सुरक्षा व्यवस्था पूरी तरह से चाक चौबंद हो, ये होना लाजमी भी है। साथ ही साथ बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर पहुंचेंगे प्रधानमंत्री को सुनने के लिए, देखने के लिए। ऐसे में पार्किंग व्यवस्था भी दुरुस्त हो, इस बात का भी ख्याल रखा गया है। आसपास के इलाकों से आने वाले लोगों को भी किसी तरह की दिक्कतें ना हो, अपने वाहनों के साथ जो लोग यहाँ पर आए आराम से यहाँ पर rally में शामिल हो सके, ट्रैफिक यहाँ पर कंट्रोल में रहे, इस बात पर भी खास तवज्जो दी गई है। तीन हेलीपैड भी यहाँ पर तैयार किए गए हैं। Moradabad में यहाँ rally हो रही है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, पार्किंग की भी अलग से व्यवस्था की गई है। दोपहर दो बज के पैंतीस मिनट पर rally स्थल पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचेंगे। परिवर्तन यात्रा चल रही है बीजेपी की, ऐसे में जाहिर सी बात है वक्त कम है यहाँ और 2017 का चुनाव बेहद नजदीक है। ज्यादा से ज्यादा वोटर्स को अपनी तरफ आकर्षित करना, जनता तक केंद्र सरकार की उपलब्धियों को पहुंचाना और बीजेपी का जो एजेंडा है उत्तर प्रदेश के अंदर आने वाले विधानसभा चुनावों के लिए वो लोगों तक पहुंचाना, इसके लिए तमाम बड़े नेता जो है, कद्दावर नेता जो है वो परिवर्तन rally के अंदर हिस्सा ले रहे हैं, अगवानी कर रहे हैं। और आज Moradabad में ये जो rally हो रही है इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद शिरकत कर रहे हैं। तो जनसभा के लिए सुरक्षा व्यवस्था के भी पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। तैयारी आप देख सकते हैं तस्वीरों के जरिए। तीन हजार पुलिस बल के जवान तैनात किए गए हैं। सभी को जिम्मेदारी यहां पर सौंपी गई है। पुलिस के बासठ अधिकारी भी तैनात किए गए हैं। इस rally के मद्देनजर Moradabad में rally हो रही है और तीन हेलीपैड भी बनाकर तैयार रखे गए हैं। यहाँ पार्किंग की भी अलग से व्यवस्था की गई है। जाहिर सी बात है, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आते हैं तो उनके पीछे एक भीड़ भी आती है उन्हें सुनने के लिए, उन्हें देखने के लिए। ऐसे में कहीं ना कहीं यहाँ पर लोगों को दिक्कतें ना हो, इस बात का ख्याल रखा गया है। पार्किंग व्यवस्था, ट्रैफिक व्यवस्था दुरुस्त रहे, इस बात की तरफ खास तवज्जो दी गई है। सुरक्षा व्यवस्था के ऊपर भी खास तवज्जो दी गई है।